बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई बार सेलिब्रिटीज का असली रूप लोगों के सामने तब आया जब उन्होंने नॉर्मल पब्लिक को रूडली बिहेव किया। इसमें जया बच्चन का नाम शामिल है, kajol का नाम शामिल है, करीना कपूर का नाम शामिल है। लोग कहते हैं कि करीना अपने स्टाफ से अच्छे से बात नहीं करती है। अब इसी लिस्ट में शामिल हो चुका है नाम rani mukerji का। rani mukerji को लेकर आज सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हो रही है, जिसमें एक इंसिडेंट का जिक्र किया गया है कि कैसे एक फ़ैन ने जब rani mukerji को आवाज़ लगाई उनके फिल्म के सेट पर, तो rani ने उनकी तरफ देखा तक नहीं और अपनी टीम को भेज दिया सामने वाले फ़ैन को चुप करवाने के लिए और ये धमकी दिलवाने के लिए कि अगर अब rani mukerji को आवाज़ लगाई या उनके पास भी गए तो तुम्हारे खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। ये इंसिडेंट रेडिट पर एक यूज़र ने शेयर किया है। इस यूज़र का कहना है कि ये बात तब की है जब बेफिक्रे की शूटिंग पेरिस में हो रही थी। rani mukerji की बेटी बहुत छोटी थी। rani mukerji अपने पति आदित्य चोपड़ा के साथ पेरिस आई थी फिल्म की शूटिंग के लिए। उनकी बच्ची छोटी थी। rani mukerji के साथ उनकी तीन तीन नैनीज थी। बात उस दिन की है जब पानी में बोट का सीन शूट करना था और आदित्य चोपड़ा और उनकी टीम को बोट में कुछ इंडियंस चाहिए थे जो पेरिस में रहते हो टूरिस्ट की तरह, ताकि वो लोग टूरिस्ट की तरह एक्ट कर पाए। इस यूजर का कहना है कि ये भी उस शूट के लिए पहुंची थी। जब ये बोट पर थे तभी rani mukerji सीढ़ियां उतरकर बोट की तरफ आ रही थी अपनी बच्ची को लेकर। इन लोगों ने rani mukerji को आवाज़ लगाई। rani mukerji ने देख के अनदेखा कर लिया और उसके बाद rani ने अपनी टीम से दो मेंबर्स को भेजा और उन मेंबर्स ने इन लड़कियों को कहा कि आप rani mukerji को डिस्टर्ब नहीं कर सकते। rani mukerji को ना आवाज़ लगानी है, ना फोटो क्लिक करनी है और ना ही उनसे बात करनी है। अगर ऐसा किया तो तुम पर केस करेंगे। इस इंसिडेंट से वो लड़की चौंक गई थी क्योंकि उसका कहना है कि rani mukerji इतनी रूड है पर्सनल लाइफ में, ये कभी नहीं सोचा था। rani mukerji फिल्म इंडस्ट्री की वो एक्ट्रेस है जिन्होंने ज़ीरो से अपने करियर की शुरुआत की और वो बहुत ऊंचे लेवल तक गई, लेकिन नेचर उनका इतना रूड है ये हमें नहीं पता था। अपनी प्रिवेसी को सब गार्ड करते हैं, लेकिन हम सेट पर कोई अजनबी नहीं थे, हम कोई पब्लिक नहीं थे। उस दिन हम उनकी टीम का हिस्सा थे और इसीलिए जब rani mukerji दिखी तो हमने उनको आवाज़ लगाई। हमें नहीं पता था कि इस बात से ही वो इतनी ऑफेंड हो जाएगी। क्या आपका भी कभी किसी सेलिब्रिटी के साथ कोई रूड इंसिडेंट हुआ है? अगर हुआ है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।